तो कैसे हो मेरे प्यारे छात्रों, सब कुछ हालचाल बढ़िया है ना। आज समाकलन की नस हम लोग पकड़ करके तोड़ देंगे। मतलब समाकलन चैप्टर की जो नसें हैं, हम लोग एक एक नस गिन गिन के पढ़ रहे हैं, तो क्यों नहीं एक दिन हम पूरी बॉडी पढ़ ही लेंगे। तो भैया समाकलन से डरते हैं तो अब आपको डरना नहीं है, समाकलन से आपको प्यार हो जाएगा। आज के सेशन में हम आपको एक बटे A square plus x square इसका समाकलन आपको सिखाएंगे। इसमें करड़ी फरड़ी नहीं रहेगी। कैसे आप इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे नाना प्रकार के सवालों में, विभिन्न प्रकार के सवालों में कैसे आप यूज करोगे इस तरह का सूत्र आज आपको सिखाया जाएगा। सूत्र इसका होता है one upon A tan inverse x by A. बस भाई बस, अब इसी सूत्र को आप याद मत करिए, मैं तो कहता हूँ सूत्र याद वाद मत करिए, बस मेरा वीडियो देख लिया करिए, अपने आप याद हो जाएगा। ठीक है, तो one upon A square plus x square d x बराबर होता है one upon A tan inverse x by A. चलिए एक बार इस सूत्र का मैं सत्यापन कर लेता हूँ। हाँ बिल्कुल सही है। हाँ अब आगे चलते कि इस पर सवाल कैसे होगा भाई। ये सूत्र याद करना लिखना ये तो सब सब लोग कर लेंगे, लेकिन सवाल कौन करेगा, कैसे करेगा, ये बड़ी बात होती है। ठीक है ना। चलिए तो देखिए आज का पहला सवाल इस सूत्र के आधार पर वन अपान, ध्यान देना, वन अपान नौ प्लस एक्स स्क्वायर ऐसे लिखा हुआ है। ठीक है, तो मैं कहता हूँ बाबू घबराइएगा मत, हमने बड़ा आसान सवाल लिख दिया है, लेकिन जैसे ही वीडियो के अंतिम समय तक पहुंचेंगे ना, बहुत तगड़ा भयानक सवाल मैं बताऊंगा, तो रुके रहेंगे तो फायदा पाएंगे, भाग जाएंगे तो भागते ही भागते पूरा एग्जाम आपका बीत जाएगा। इसको क्या कर सकते हैं, एक को एक रहने दो, नौ को लिख दो तीन का square plus x square d x. अब आप देखिए ध्यान से, ये तीन किसकी जगह पर है, ए की जगह, और ये एक्स तो अपनी जगह पर स्वयं है। अब आप पूछते हैं मेरे से या किसी और टीचर से कि सर कैसे जानेंगे कि कौन सा सूत्र किस सवाल में लगेगा, तो भाई तुम गौर से देखना, जिसको मैं घेर रहा हूँ इसको गौर से देखना बेटा, इसको लिखने का तरीका और इसको आप गौर से देखिएगा। इस गोला में जो कुछ है ठीक वैसा ही इस गोला में है, जो इस गोला में है वैसा ही चीज इस गोला में है, है कि नहीं है बताइए। सारा चीज सेम टू सेम, वन बटे की line square plus x square, थोड़ा सा तो बदलेगा भाई, हर सूत्र में थोड़ा सा ही बदलता है, वो क्या चीज़ है बताता हूँ। वो है कि यहाँ ए लिखा है और यहाँ पे तीन लिखा, बस स्क्वायर तो दोनों में है, सब कुछ सेम है, बस क्या बदला है, यही बदला जो यहाँ पर मैं मिटा रहा हूँ, ये जगह बदल गई है इस ए के साथ, जिसको मैं मिटा रहा हूँ ना, बस इतना ही बदला, बाकी इस गोले की चीज़ और इस गोले की चीज़ हंड्रेड परसेंट सेम है। तो आप बाज़ार जाते हैं अपने छोटे भाई के लिए कपड़ा खरीदने, टी शर्ट खरीदने, छोटा भाई घर पे आप बाज़ार जाते हैं, सोचते हैं ये उसके साइज़ का होगा, सोचते हैं ना दो साल का भाई है छोटा, उसको ये हो जाएगा एकदम, उसकी छोटे भाई के शरीर और कपड़े का और कपड़े की माप देख करके आप अंदाज़ा लगा यह उसको होगा, यही उसको फिट बैठेगा। तो हम लोग को भी यही चीज़ देखना कि इस सवाल में यही सूत्र फिट बैठेगा तो यही लगाना है बस। जान गए कैसे सवाल में सूत्र खोजते हैं कि कौन सा सूत्र कब यूज होगा, जान गए ना, अब नहीं आप भूलेंगे। चलिए अब मैं आपको आगे बताता हूँ कैसे होगा। अब तो आसान है, ध्यान दो, यहाँ दो बार ए है, एक बार ए है, एक बार यहाँ है, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, यानी इसी ए को यहाँ भी लिखना है और यहाँ भी लिखना है। यहाँ पे स्क्वायर लगा, इन दोनों ए पर स्क्वायर नहीं लगाना है, ना ना ना, स्क्वायर मत लगाना भाई। चलो क्या होगा, one upon a tan inverse x by a, वहाँ दो जगह ए है तो दोनों ए की जगह हमारा क्या आएगा, तीन आएगा, दोनों ए की जगह हमारा क्या आएगा, तीन आएगा। तो इस तीन को हम दोनों जगह पे लिख देते हैं, बस हमारा आंसर आ गया। देखे इस तीन को हम क्या करेंगे, अरे इसी को दो जगह लिखना होता है, तो इसी को हमने दो जगह लिख दिया, बस बात खत्म, काम खत्म। अब कहिए गुरुदेव और कठिन सवाल बताइए, तो मैं और कठिन सवाल बताऊंगा, रुला दूंगा सवाल बनाने वाले को, आप तो हंस हंस के सॉल्व करिएगा, ठीक है। वीडियो के लास्ट में होमवर्क भी दूंगा मैं, जो लोग लास्ट तक बने रहेंगे वे लोग देखेंगे। चलिए दूसरा हमारा सवाल देखिए, बहुत बढ़िया सवाल है, एक बटे चार plus x square d x. ये कठिन नहीं है, उससे आसान सवाल है। देखिए इसको कैसे लिखेंगे, एक बटे चार को लिख सकते हैं दो का square plus x square d x, ठीक है। अब इसका सूत्र वही one upon two x by two, बस लिखेंगे one upon two tan inverse x by two plus c लिख के आंसर लिख देना है, ठीक है। देखिए one upon a tan inverse x by a, यानी यही चीज़ दोनों एक सेम चीज़ होनी चाहिए, दोनों में क्या सेम चीज़ होना चाहिए। तो देखिए दोनों में सेम है, दो दो है, इसमें देखिए दोनों में तीन तीन है, सेम है ना। तो रूल फॉलो करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। <clears throat> अब तीसरा सवाल देखिए, तीसरा सवाल एक बटा सोलह प्लस एक्स स्क्वायर। मैं हर तीन सवाल बाद सवाल को बदल दूंगा, चेंज कर दूंगा, घबराइएगा मत। क्या होगा इसका, इसको लिखेंगे पहले सोलह को लिखेंगे चार का square plus x square d x, ठीक है। चलिए, तो इसका सूत्र one upon four tan inverse x by four plus c, ये हुआ आंसर। अब मैं आपके लिए एच डब्ल्यू देता हूँ। चौथा सवाल, चौथा सवाल एच डब्ल्यू, मनो अपने घर पे करके comment में लिखिएगा, एच डब्ल्यू है, comment में लिखिएगा, क्योंकि अभी तो आप हमसे बोल के बता नहीं सकते हैं। इसी नाते मैं कहता हूँ कि मेरे साथ जुड़ के वीडियो कॉल पे पढ़ो, वीडियो कॉल पर लाइव पढ़ाता हूँ, फेस टू फेस बात करते हुए बच्चे पढ़ते हैं। अगर आप उस वीडियो कॉल में जुड़ते तो हम आपको अभी सवाल दे रहे हैं तो आप कहते सर जी हम कर लेंगे, हम बताएं क्या, कैसे आप कोचिंग जाते हैं, स्कूल जाते हैं तो गुरुजी पूछते हैं दूसरे बच्चे से, चलो दूसरा बच्चा जानता कहता सर मैं बताऊं मुझे आ रहा है, होता है ना ऐसा, तो आप भी वैसा ही बताने लगते। तो खैर कोई बात नहीं, आगे आपको मौका मिलेगा। जी आपके लिए होमवर्क है, आप इसका उत्तर comment में लिख दीजिए, ठीक है, comment कीजिए, बस comment में इसका उत्तर आप लिख दीजिए, ठीक है ना, इस सवाल का। अब मैं सवाल चेंज करता हूँ, सवाल चेंज करता हूँ, ध्यान से देखिए। एक बटे चार प्लस नौ एक्स स्क्वायर, वाह, तो देख के घबराइएगा मत, देख के भड़किएगा मत, हम हैं तो कोई गम नहीं है, बस ये जान लीजिए। ध्यान से देखो, यक्स स्क्वायर को अकेला बना दीजिए, यक्स स्क्वायर को अकेले कर दीजिए, वो अकेले रहेगा तब कोई सूत्र रहेगा। जितना भी सूत्र आप देखेंगे ना यक्स स्क्वायर बटे के नीचे वाला, उन सारे सूत्रों में यक्स स्क्वायर अकेले है, कोई उसके साथ नहीं है। तो यहाँ नौ हटाएंगे, कॉमन ले लेंगे दोनों में से नौ, तो क्या होगा, चार में से नौ कॉमन नहीं होगा तो चार बटे नौ हो जाएगा, और यहाँ से नौ कॉमन होगा तो यक्स स्क्वायर बचेगा। और जो चीज़ कॉमन लिया जाता है उसको ऐसे बाहर लिखा जाता है, ठीक है ना, समझ में आ गया। अब नौ को, इस बाहर वाले नौ को बाहर लिख दीजिए, एक बटे नौ, और अंदर एक बटे चार बटे नौ को लिख सकते हैं दो बटे तीन का square plus x square d x. तो ये भी उसी सूत्र की तरह हो गया, one upon a square plus x square. Sumitra देख रही हो, प्रांशी, अंशिका, शुभम, ब्रजेश यादव, शुभम यादव देख रहे हैं आप लोग, जरूर देखिएगा बच्चा। तो एक बटा नौ जैसे है ये वाला ऐसे ही रहने दो, इससे कोई मतलब नहीं रहेगा।
इंटू करके इसको कैसे लिखते हैं, वन अपान ए, ए मतलब यही दो बटे तीन, और टेन इनवर्स यक्स बटे क्या ए, यही दो बटे तीन। जो यहाँ रहेगा वही चीज़ यहाँ भी रहेगा। मैंने बोला था ना टेन इनवर्स वाले में जो यहाँ लिखेंगे वही चीज़ यहाँ लिखेंगे, तो लिखा गया। अब क्या होगा, पलटेगा, ये तीन पलट के ऊपर चला जाएगा, एक बटा नौ गुणे तीन बटे दो, ये तीन पलट के ऊपर तीन बटे दो। अब फिर क्या होगा, टेन इनवर्स तीन पलट के ऊपर एक्स के पास, तो क्या हो जाएगा ये तीन एक्स बटे दो प्लस सी। अब तीन से नौ काट दीजिए, तीन कम तीन, तीन त्रिका नौ, यहाँ तीन आ गया, और तीन दूना छः हो जाएगा, क्या हो जाएगा एक बटे छः tan inverse three x upon two plus c, ये हुआ आपका आंसर। तो सवाल देखिए कुछ अपना रूप बदल दिया, कुछ तो बदल के आया। बताइए, comment कीजिए, बताइए, सवाल कुछ तो आपको समझ में आया होगा। सवाल तो कुछ तो बदल के आया भाई, कुछ तो चेंज होके आया, आया ना। चलिए अब आपको इसी तरह और सवाल बताते हैं, दो सवाल और इसी तरह बताएंगे ताकि आपको ज़्यादा समझ में आ जाए। ये देखिए तीन नंबर में एग्जाम में पूछता है। चलिए छठा सवाल देखिए, एक बटा एक प्लस चार एक्स स्क्वायर ऐसे है, ठीक है। तो काम कैसे होगा, एक्स स्क्वायर को अकेले रहने दीजिए, चार को दोनों में से कॉमन लीजिए, तो वन में चार कॉमन नहीं हो जाएगा, तो जिसमें कॉमन नहीं हो पाएगा चार, ठीक है, उसमें बटे में चार लिख दिया जाता है। यहाँ से चार कॉमन लेंगे तो एक्स स्क्वायर बचेगा, कोष्टक लगा के चार को यहाँ बाहर लिखेंगे, ठीक है ना। ये हो गया आपका। अब एक बटे चार को एकदम से बाहर कर दीजिए, और यहाँ पर एक बटे चार को अंदर वाले एक बटे चार को एक बटे दो का होल स्क्वायर बना दो ऐसे, और प्लस एक्स स्क्वायर ऐसे। अब आप सोच लीजिए कौन सा सूत्र लगेगा। आज जो हमने पहला सूत्र लिखा है ना, one upon a tan inverse x by a, वही लगेगा, ठीक है। तो एक बटे चार ऐसे रहने दीजिए, into one upon a, a का मतलब एक बटा दो है, और tan inverse x by a, a का मतलब कितना, वही एक बटा दो, ठीक है। आगे क्या होगा, आगे देखिए क्या होता है, बराबर दो चला जाएगा ऊपर, तो एक बटा चार, ये वाला एक बटा चार गुणे दो ऊपर गया दो बटे एक, और टेन इनवर्स इसमें भी दो चला जाएगा ऊपर, एक्स में गुणा करेगा दो एक्स। अब बटे के नीचे एक लिखिए चाहे नहीं लिखिए, अगली लाइन में हम नहीं लिखेंगे। दो से चार काटेंगे, दो एक कम दो, दो दूनी चार, एक बटे दो आएगा, ठीक है।
टेन इनवर्स टू एक्स, बटा के नीचे एक नहीं लिखते हैं, छोड़ देते हैं, प्लस सी, ये हुआ आपका आंसर। अगर आपको ये वन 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 से वन कट गया, ख़त्म, दो से चार कट गया, दो एक कम दो, दो दूनी चार, वही एक बटे दो लिखा हूँ। अगर आपको बाई चांस नहीं समझ में आ रहा, ठीक है, नहीं समझ में आ रहा, तो मैं अपना फ़ोन नंबर आपको स्क्रीन पे चला दे रहा हूँ। आपके लिए स्क्रीन पे अपना फ़ोन नंबर चला दिया मैंने। अब इसी फ़ोन पे आप क्या करेंगे, मुझे फ़ोन करेंगे, मैं उठाऊंगा चाहे मेरी टीम का कोई उठाएगा। बोल दीजिएगा सर जी मुझे आपसे वीडियो कॉल पे पढ़ना है, तो मैं आपसे फ़ीस तुरंत नहीं लूँगा, पहले मैं आपको पाँच दिन फ्री में पढ़ाऊँगा। जब वो पाँच दिन आपको अच्छे से समझ में आने लगेगा, आप जब महसूस करिएगा कि मेरे से पढ़ के आपका बहुत अच्छा मैथ हो जाएगा, तब आप मुझे फीस वाला क्लास ज्वाइन करने के लिए बोलिएगा, तो मैं फीस वाले क्लास में आपको जोड़ दूंगा। पाँच दिन तक पढ़ने का कोई चार्ज नहीं। इस वजह से अभी जो फ़ोन नंबर दिख रहा है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो का, फ़ोन नंबर आपके मोबाइल में आ जाएगा। वीडियो उसके बाद पूरा देखिए, देखने के बाद तब फ़ोन करिएगा, ठीक है। वीडियो कॉल पर क्या होता है कि हम पूछे ये टू एक्स, ये दो ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा, तो आप बोलोगे जाएगा सर जाएगा। अरे कैसे ऑफलाइन क्लास में होते हैं, लड़के बोलते हैं। तो जो गधा है पढ़ने में उसको भी मैं तेज़ बना देता हूँ। ये मैं अपनी तारीफ इस नाते कर रहा हूँ कि शायद मेरी बात सुन के आप आ जाओ मेरे क्लास में तो तेज़ बन जाओ, तो कल्याण आप ही का होना है। फीस तो आप दुनिया को दे के पढ़ोगे, तो गलत जगह फीस देने से क्या फ़ायदा जहाँ से आपका फ़ायदा ना हो, जहाँ से आपको समझ में ना आए, ठीक है। तो सम्मान आपका बना रहे, आपके माँ बाप का सम्मान बना रहे, आप ऐसा ही काम कीजिएगा, ठीक है। ये हो गया आपका। अब मैं एक और सवाल इसी तरह बताता हूँ बगल में, ठीक है ना। चलिए सातवां सवाल देखिए, बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही मज़ेदार है, ठीक है। नौ प्लस पच्चीस यक्स स्क्वायर, देखिए क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा इसका अंजाम, खुदा जाने नहीं क्या होगा अंजाम, अंजाम इसका अंजाम क्या होगा वो आप जानेंगे, आप बताएंगे क्या आंसर आएगा। पच्चीस कॉमन लीजिए, पहला काम पच्चीस कॉमन लीजिए तो नौ के बटे पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस यहाँ से कॉमन हो गया, केवल एक्स स्क्वायर बचेगा और डी एक्स, ठीक है। अब पच्चीस को एकदम बाहर कर दो तो एक बटे पच्चीस, ठीक है। और फिर एक बटे नौ बटे पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर, और ये क्या हुआ एक्स स्क्वायर। क्लियर है ए भाई, क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं, दे देना दन, एक बटे पच्चीस जैसे है वैसे रहने दीजिए। अब ये क्या होगा, वन अपन ए यानी तीन बटे पाँच, फिर टेन इनवर्स यक्स बटे यही तीन बटे पाँच, ठीक है ना। आगे आते हैं, तो अब पाँच पलट के ऊपर जाएगा, एक बटे पच्चीस गुणे पाँच ऊपर जाएगा, पाँच बटे तीन, ठीक है ना। फिर क्या होगा, टेन इनवर्स, इसमें भी पाँच ऊपर जाएगा तो पाँच यक्स बटे तीन। अब देखिए पाँच से पच्चीस कटेगा, पाँच से कम पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस, तो नीचे पाँच और गुणे तीन तो पंद्रह हो जाएगा नीचे, और टेन इनवर्स पाँच यक्स बटे तीन, ठीक, प्लस में सी, ये हुआ आपका उत्तर। ए मेरे भाई, कोई भी आपको गारंटी लेके नहीं समझाएगा, लेकिन मैं आपको गारंटी लेके समझाता हूँ। मेरे साथ ऐसे भी बच्चे जुड़े हैं जिनको दस तक पहाड़ा नहीं आता था, और मैंने उनको पहाड़ा भी याद करवाया और मैथ का समाकलन अवकलन का सवाल भी सिखाया है। और वो बच्चे पिछले साल के नहीं, इसी साल हैं, पढ़ रहे हैं। थोड़ा लाइट का इशू हो गया है, अचानक मुझे बल्ब बंद करना पड़ा, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा मैं काला देखूंगा लेकिन कंटेंट काला नहीं दिखेगा, ये क्लियर रहेगा, ठीक है। चलिए मैं कंटेंट और क्लियर कर देता हूँ। हाँ, कंटेंट और क्लियर हो गया। मैं आगे पढ़ता हूँ, हो सकता है माइक आवाज़ किरकिरा रही हो, नहीं आवाज़ नहीं किरकिरा रही है, ठीक है। अब मैं अगला सवाल बताता हूँ भाई। अगला सवाल देखिएगा, बहुत आनंद आएगा आपको, बहुत आनंद आएगा। कितना नंबर था? सात। सात के बाद आठ नंबर देखिए आप, चार बटे पाँच प्लस यक्स स्क्वायर, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा बोलिए? प्रॉब्लम है क्या? नहीं भाई, प्रॉब्लम तो दूर करूंगा मैं, प्रॉब्लम तो मैं दूर करूंगा। देखिए चार को एकदम किनारे फेंक दो, चार को एकदम इधर फेंक दो, चार गुणे एक लिख सकते हैं, कहीं पर किसी भी संख्या में गुणे वन लिखा जा सकता है, तो हमने लिख दिया, ठीक है। तो चार इधर आ जाएगा बाहर, ऊपर वन रह गया, पाँच को लिखा जा सकता है करड़ी में पाँच का होल स्क्वायर ऐसे, अब plus x square d x, ठीक है। समझ गए, समझ गए ना, यहाँ तक क्लियर है। चलिए बराबर, ये वाला चार बाहर रहने दीजिए, दोनों पे स्क्वायर लग गया है तो सूत्र वही लगेगा, क्या वन अपान ए, क्या लगेगा वन अपान करड़ी में पाँच टेन इनवर्स यक्स बटे करड़ी में पाँच। तो अब चार से करड़ी में पाँच नहीं कटेगा तो चार का इस एक में गुणा होगा, क्या होगा, चार का एक में गुणा होगा, ठीक है। तो चार एकम चार बटे करड़ी में पाँच टेन इनवर्स एक्स बटे कड़ी में पाँच प्लस सी, ये हुआ आपका आंसर। ठीक है, तो आया मज़ा कि नहीं आया comment में लिखते रहिए। लड़के कितने देख रहे हैं, लड़कियां कौन कौन से देख रही हैं। गर्ल्स लोग इस समय comment करना बंद कर दी हैं। अभी तीन दिन पहले गर्ल्स लोग comment कर रही थी, कह रही थी कि सर बहुत बढ़िया से समझ में आ रहा है। अब मैंने उनकी तारीफ ज़्यादा कर दिया तो उन्होंने comment करना बंद कर दिया, केवल बॉयज़ के comment आ रहे हैं। अब बॉयज़ के comment देखिए कब तक आते, कब गर्ल्स का comment ज़्यादा आता है। एक ही गर्ल्स हो, दो गर्ल्स, तीन गर्ल्स हो, अगर आप पंद्रह बीस हर सवाल में, मान लो मैं टोटल पच्चीस सवाल बताऊंगा, अगर पच्चीसों सवाल में तीन लड़कियों का comment हुआ तो एक लड़की पच्चीस सवाल के लिए पच्चीस बार comment करेगी, तो पच्चीस तीन पचहत्तर comment होगा एक बच्ची का या तीन बच्चियों का। और लड़कों के बस का नहीं है कि हर सवाल में comment करना। पच्चीस लड़के मिलकर भी पचहत्तर नहीं कर पाएंगे, जबकि तीन लड़कियां अकेले पचहत्तर कर देंगी। अभी मैं पच्चीस सवाल हो सकता है पढ़ाते पढ़ाते पहुंच जाऊं। जितना क्वेश्चन बताऊंगा उतनी बार comment में लिखना yes sir, no sir, good sir, very good sir, बहुत अच्छा लगा, ऐसे आप लिख सकती हैं। या बहुत ख़राब लगा ये भी लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, आठवां के बाद नौवां देखना मेरी प्यारी छात्रा, नौवां देखो, पाँच बटे चार प्लस यक्स स्क्वायर। हाँ हाँ, हमारा काम क्या है, इसको होल स्क्वायर बनाना बस, चाहे करड़ी लगा के बनाओ, चाहे आराम से बन जाता है तो आराम से बना दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। पाँच को हटाइए, यहाँ लाइए, ऊपर एक लिखेंगे, चार को लिखेंगे दो का स्क्वायर। अभी देखिए हटा नहीं भाई, हट गया। अब पाँच इधर आ जाएगा, एक बटे चार को लिखेंगे दो का square plus x square d x. ठीक है, अब क्या होगा, ये पाँच ऐसे ही रहेगा। One upon a tan inverse x by a, क्या होगा सूत्र? जब भी इस तरह का आप देखेंगे तो क्या सूत्र लगाएंगे, वन अपान ए मतलब एक बटे दो tan inverse x by a. A नहीं लिखना यहाँ, यहाँ लिखना दो, यही दोनों चीज़ एक ही होना चाहिए, यहाँ और यहाँ दोनों एक ही चीज़ आना चाहिए। देखिए हर सवाल में यहाँ देखिए, जो यहाँ वो यहाँ, हर सवाल में ये सब पहचान है बेटा। अब पाँच से दो नहीं कटेगा, पाँच के गुणा एक में करेंगे, पाँच से कम पाँच बटे दो tan inverse x by two plus c, ये हुआ आपका आंसर। तो कौन बालक कहता है कि मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, कौन बालिका कहती है कि मेरे को समझ में नहीं आ रहा है? सबको आ रहा है, बस बहाने मत कीजिएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल बहुत तगड़ा है। ये सवाल काफ़ी ज़्यादा शानदार होगा, आपके लिए होमवर्क होगा। आप अगर होमवर्क करते हैं तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होगी भाई। यहाँ देखिए सौ प्लस यक्स स्क्वायर, मेरे लिए खुशी की बात होगी अगर आप अपने घर पे हल करते हैं और मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे उसका SOLUTION भेज देते हैं तो मैं चेक करके आपको रिप्लाई दे दूंगा। ठीक है, यहाँ देखिए, उस ऊपर वाले दस को हटाओ, यहाँ लाओ। ऊपर वाला दस हटा देंगे तो ऊपर क्या लिखेंगे, एक, एक लिख दिया। नीचे सौ है, सौ को तो स्क्वायर बनाए देंगे आराम से, दस का स्क्वायर और plus x square d x. ठीक है, <clears throat> अब ध्यान से देखिए, दस यहीं पर रहेगा और इसका तो सूत्र बन जाएगा, क्या सूत्र होता है, वन अपान ए, ए मतलब क्या दस, और tan inverse x by a, a का मतलब भी वही दस, क्योंकि दोनों एक जगह एक समान होने चाहिए। अब क्या होगा, अगली बार में दस से दस <laughs> बस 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 खत्म, दस से दस खत्म, तो क्या बचेगा वन, वन का गुणा इसमें हो जाएगा तो खत्म, सिर्फ बचेगा tan inverse x by ten plus में सी, ये हुआ आपका आंसर। तो मज़ा तो आ रहा होगा, कोई हमसे ये तो कहेगा नहीं कि गुरुजी आपका समझाया समझ में आता ही नहीं है। और आप अगर क्लास में, पेड क्लास में आते हैं, वीडियो कॉल पे पढ़ते हैं, तो वहाँ पर मैं बुक NCERT बुक का सिलेबस चला रहा हूँ, वहाँ भी ऐसे ही मज़ेदार तरीके से समझाता हूँ बेटा। ठीक है, ग्यारह नंबर सवाल देखिए, ग्यारह नंबर सवाल देखिए, ऐसे ही समझिएगा, चार सौ बटा चार सौ plus x square d x. क्या फालतूगिरी है सर जी, चार सौ इतना बड़ा संख्या दे दिए। नहीं भाई, हजार पाँच सौ तो बड़ी संख्या नहीं है आपके लिए, आप तो इंटरमीडिएट के छात्र हो ना। ऊपर वाला संख्या एकदम शुरुआत में ले लो ऐसे, तो ऊपर बचाओ वन और नीचे चार सौ को लिखो बीस का स्क्वायर और प्लस यक्स का स्क्वायर, बस दोनों पे स्क्वायर लग जाए और यक्स स्क्वायर अकेले हो, उसका कोई गुणांक ना हो, तो वही सूत्र tan inverse x by a, one upon a tan inverse x by a, तो चार सौ वैसे ही रहने दो, into one upon a, a मतलब क्या बीस, और tan inverse x by a, a का मान क्या है बीस है। अब क्या हो गया, बीस से चार सौ काट देंगे, बीस दूना चालीस, बीस आ गया, बीस इक्यानवे बीस। वैसे मैं एक बात बताऊँ, माई काटा नहीं जाता है, ऐसे आप मन में काट लो, बस रफ पेज में काट लो, आएगा कितना बीस, tan inverse x by बीस प्लस में सी हो गया आंसर। बेटा गणित का सवाल बहुत लोग यूट्यूब पर धड़ाधड़ धड़ाधड़ आंधी तूफान की तरह बड़ा पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपको जो मेरे क्लास में जो आपको चीज़ मिल जाएगी ना, वो शायद आपको और कहीं नहीं मिलेगी। इस नाते मैं इस नाते मैं सोचता हूँ कि आप मेरे हो, अपने हो, तो मैं आपको अपना समझ के पढ़ाऊँ।
अगर मैं आपको यहाँ से एक घंटे का समय आपका वेस्ट करता हूँ वीडियो दिखाने में, तो आपको एक घंटे के पूरा एक घंटे फ़ायदा मिले। ये नहीं कि लाइव पढ़ा दिया एक घंटा, तुमको समझ में आया दो सवाल, बाकी के सवाल तुम्हारे दिमाग में रहा ही नहीं। तो भैया ऐसा बर्बादी क्या फ़ायदा, समय बर्बाद करने से अपना भविष्य और कैरियर बर्बाद होता है और कुछ होता नहीं, ठीक है। चलो बारह नंबर सवाल अब आता है, मॉडल बदल के आता है। बारह नंबर सवाल, कोई मुझसे ये नहीं कहेगा कि सर आप इतना खतरनाक क्यों बता रहे हैं, बस आप सोचते जाओ, आपको हर सवाल आसान लगेगा, बस इतना आप सोच लो, ठीक है ना। चलिए पाँच बटे, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, सोलह प्लस आठ एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो यहाँ पर भी कुछ तो लफड़ा दिख रहा है, दिख रहा है ना? हाँ। चलिए सबसे पहला काम ऊपर वाले पाँच को बाहर करिए, ऊपर एक लिखिए, नीचे आठ कामन लेना पड़ेगा दोनों में से, एक्स स्क्वायर को अकेले रखना है। आठ कामन लिया तो सोलह में आठ से भाग देंगे दो आएगा, और आठ से आठ भाग देंगे तो एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक है। पाँच ऊपर है, ये बटे का आठ है, तो ये हो जाएगा पाँच बटे आठ, ठीक है। दो को लिख सकते हैं करड़ी में दो का स्क्वायर और एक्स स्क्वायर और डी एक्स। अब क्या होगा, पाँच बटे आठ ऐसे ही रहेगा, ये बनेगा वन अपान ए, क्या बनेगा वन अपान ए, ए मतलब कितना, यही करड़ी में दो, और tan inverse x by A, A का मान वही क्या करड़ी में दो और क्या प्लस में सी। अब पाँच का एक में गुणा कर लो, आठ का कड़ी में दो में गुणा कर लो, बस। चलिए कर लिया जाए, कर लिया जाए गुणा, हम लोग क्यों पीछे रहेंगे, कर ही लेंगे। बराबर पाँच एकम पाँच बटे आठ कड़ी में दो, टेन इनवर्स एक्स बाई कड़ी में दो प्लस में सी, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। आगे समझ में? अरे यार मुस्कुरा के comment किया करो, क्यों दुखी होके करते हो? बोलो बोलो भाई, मजा ले लो मेरे क्लास का, पूरी ज़िंदगी आराम करोगे मैथमेटिक्स के क्षेत्र में, बस थोड़ा सा दिमाग लगाने से सारा का सारा सवाल समझ में आने लगेगा, ठीक है। देखिए ध्यान से देखिए, प्यार से देखिए, यहाँ देखिए सात को शुरुआत में ले लेंगे ऐसे, बचेगा एक बटे, यहाँ आठ कामन लेना पड़ेगा तो पाँच बटे आठ हो जाएगा, प्लस यक्स स्क्वायर अकेला हो गया डी एक्स। अब आठ सात के नीचे ला के रखो ऐसे, अब पाँच बटे आठ को कड़ी में पाँच बटे आठ को क्या लिख सकते हैं, देखो आठ को लिख सकते हैं चार गुणे दो, आठ को क्या लिख सकते हैं चार गुणे दो, चार तो बाहर आ जाएगा दो और ये नहीं बाहर आएगा दो कड़ी में दो, यानी आठ बन जाएगा आपका दो कड़ी में दो और इसका स्क्वायर और plus x square d x. ठीक है, चलिए अब क्या करते हैं भाई, ध्यान दीजिए, <clears throat> सात बटे आठ जैसे है वैसे ही रहेगा, इंटू ये हमारा सूत्र पे तैयार है, सूत्र पे आ चुका है। क्या लिखेंगे वन अपान ए, क्या लिखेंगे वन अपान ए, ए का मान वही कड़ी में पाँच बटे दो कड़ी में दो और tan inverse x by a, a का मान यही कड़ी में पाँच बटे दो कड़ी में दो। समझ गए इतना? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, बराबर सात बटे आठ ऐसे रहेगा, दो कड़ी में दो पलट के ऊपर चला जाएगा ऐसे, बटे कड़ी में पाँच रह जाएगा, टेन इनवर्स यहाँ भी दो कड़ी में दो यहाँ आ जाएगा यक्स के पास, बटे कड़ी में पाँच। अब क्या होगा, काट दीजिए, अगर कट जाए दो से आठ, दो चौक आठ, तो सात कड़ी में दो और दो से आठ कटा है चार, चार कड़ी में पाँच। ठीक है, और टेन इनवर्स दो कड़ी में दो बटे कड़ी में पाँच प्लस सी, लास्ट में सी जोड़ देंगे, आंसर लिख देंगे, बस हो गया। मज़ा तो आ रहा होगा भाई, सच बताऊं ये सब आप लोगों के क्या कहते हैं, आप लोगों के comment करने का कमाल है। इतना प्यारा comment करते हो तो मन करता है कि यार बच्चों को कुछ ऐसी चीज़ें दिया जाए जिससे वे समाकलन पढ़ने लायक बन जाएं। ज़रूरी नहीं कि मेरे से ही पढ़ने लायक बनो, किसी भी अध्यापक से, किसी भी गुरु से पढ़ोगे तो मेरा पढ़ाया वहाँ काम आएगा, मेरा पढ़ाया वहाँ आपको याद आएगा। मन ही मन सोचोगे कि उस अध्यापक ने अच्छा पढ़ाया था, इस बात के लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ। तो मेरी मेहनत का आप comment के रूप में, मैंने मेरा मेहनत का जो मूल्य है, मेरी मेहनत का जो इनाम है, मेरा जो पारिश्रमिक है, मेरा जो फीस है, आप comment के रूप में लिखा करो। ठीक है, समझ गए ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा। हाँ, तेरह नंबर सवाल के आगे बढ़ जाए, क्योंकि जटिल सवाल मुझे सिखाने के लिए थोड़ा सा पहले कम जटिल सीखेंगे, उसके बाद ज़्यादा जटिल सीखेंगे। चौदह नंबर सवाल देखिए, तीन बटे पाँच प्लस सात यक्स स्क्वायर, ये आपके लिए एच डब्ल्यू है। आप इसका उत्तर comment में लिखिए। अगर आप मेरे सच्चे छात्र हैं, अगर आप अपने ही लिए पढ़ रहे हैं, मेहनत करके जीवन में कुछ कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, मैथ में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, तो आप इसका उत्तर comment में लिखना। नहीं comment में लिख पाना तो कॉपी पे सॉल्व कर देना और इसको हमारे व्हाट्सएप पे चाहे फेसबुक पे इंस्टाग्राम पे भेज देना, ठीक है ना, समझ गए। चलिए अगला सवाल हम लेते हैं मॉडल बदल के, पंद्रह नंबर सवाल। <clears throat> पंद्रह नंबर सवाल लेने से पहले एक सूचना आपके लिए है कि अगर आपका मन है मेरे साथ वीडियो कॉल पे फेस टू फेस बात करते हुए बतियाते हुए पढ़ने का, जैसे होता नहीं है कि लोग अपने रिश्तेदारों से व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करते हैं और घूम घूम घर में कहेंगे ये देखो मम्मी रोटी बना रही है, ये मेरा किचन है, यहाँ मैं पढ़ता हूँ, ये मेरा स्टडी रूम है, तो मैं भी आपको दिखा देता हूँ, ये देखो मेरा ऑफिस है, ठीक है, ये देखो देखो मेरा ऑफिस है, ये दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है ना बेटा, ये मेरा ऑफिस है और ये मेरे ऑफिस के चारों डायरेक्शन है, देखिए दिख रहा है, ये देखिए जो मोबाइल नंबर है वो एयरटेल वाईफाई वाले का है, वाईफाई लगवाना होगा तो फ़ोन कर लीजिएगा। <laughs> हाँ, और ये मैं हूँ, आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो कॉल पे जब आप पढ़ेंगे तो ये तो थोड़ा सा एंजॉय हो गया भाई, लंबा क्लास जा रहा है तो थोड़ा एक ब्रेक बनता है। तो वीडियो कॉल पे जब आप पढ़ोगे तो ऐसे आपका उधर से वीडियो दिखेगा, मेरा इधर से दिखेगा, यही डिजिटल बोर्ड पूरा। आप कुछ बोलोगे मैं सुनूंगा, मैं बोलूँगा आप सुनेंगे, आप कुछ कहोगे मैं उसका जवाब दूंगा, आप कहो मैं कहूँगा आप जवाब देंगे, ऐसे होता है वीडियो कॉल। तो उसमें अगर आप आना चाहते हो तो पहले हम आपको पाँच दिन फ्री पढ़ाएंगे, पाँच दिन आपको एकदम से फ्री, कोई शुल्क नहीं। फाइव डेज आपको क्या रहेगा, एकदम से कंप्लीट तरीके से फ्री रहेगा, हाँ, कोई शुल्क नहीं। उसके बाद अगर आपको अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने से आपको फ़ायदा होने लगे, मन में आए कि इस टीचर से पढ़ना चाहिए, तो आप हमारे फीस वाले बैच में आ जाना, <clears throat> वहाँ सिलेबस आपको पढ़ाएंगे, तीन बार कंप्लीट कराएंगे, पूरी बुक तीन बार आपका दोहराएंगे। और ध्यान से देखिएगा, जब आप उस क्लास में आएंगे तो डेली आप क्लास का pdf भी पाएंगे, जो सवाल हम रोज़ पढ़ाते हैं, अभी आज ही पढ़ाए हैं, ये सवाल देखिए, इसका pdf आपको मिलेगा? नहीं मिलेगा, आप चाहोगे नहीं मिलेगा, वीडियो देख के रह जाओगे। तो ऐसे जब आप पेड बैच में आएंगे <clears throat> तो वहाँ डेली pdf मिलेगा। दूसरा, डेली रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगी। कौन से रिकॉर्डेड? जो हम पढ़ाएंगे आपसे, हमारी जो बातचीत होती रहेगी क्लास में, वो सब कुछ एडिट नहीं करेंगे, जैसे तैसे हम रिकॉर्डिंग दे देंगे। तीसरा, हम आपकी कॉपी भी चेक करेंगे। आज के टाइम में कोई भी ऑफलाइन वाला टीचर, ऑनलाइन वाला टीचर, आप कॉपी में कैसे लिखते हो, गंदे लिखते हो, अच्छे लिखते हो, कि क्रम इधर उधर पलट सलट के लिखते हो, कोई आपकी कॉपी चेक करता है? ना ना ना। तो मैं आपकी कॉपी भी देखूंगा, इस नाते देखूंगा <clears throat> कि बोर्ड एग्जाम में जब एग्जाम दे के आओगे तो कॉपी में अगर गलती करके आ जाओ, गलत तरीके से लिख दो, भले उत्तर सही हो लेकिन लिखने का तरीका गलत हो, उत्तर सही हो तो नंबर नहीं मिलेगा भाई, कट जाएगा आधे नंबर। चार नंबर के क्वेश्चन में से सिर्फ दो मिलेगा, पाँच नंबर क्वेश्चन में सिर्फ दो मिलेगा, तीन कटेगा या तीन मिलेगा दो कटेगा, ऐसा होता है। तो लिखने का तरीका आपका कैसा है मैं उसे जज करूंगा। दस प्रकार की मिस्टेक होती है लिखने के तरीके में, समझे? तो वो सब मैं ठीक करूंगा। प्लस मैं हर पंद्रह दिन पर आपका टेस्ट भी ले लूँगा और टेस्ट में भी वो कॉपी चेक करूंगा, बताऊंगा कि बोर्ड परीक्षा में कैसे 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 आपको दिक्कतें होंगी, ठीक है, और उन दिक्कतों को कैसे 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 दूर करना है। मैं खुद करूंगा, नहीं तो मैं डांटूंगा, बोलूंगा, क्लास से निकालने की धमकी दूंगा, नहीं मानेंगे निकाल भी दूंगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मैं करने वाला हूँ वीडियो कॉल बैच में, जो फीस वाला है। फ्री वाले में सिर्फ आप पाँच दिन तक पढ़िए, मज़ा आएगा तो फीस वाले में आइएगा और भी मज़ा पाइएगा, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा दिन हो ज़्यादा देर हो गया, बच्चा कहेगा सर पढ़ाना छोड़ के सिर्फ अपने फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। अरे यार उसमें तुम्हारा फ़ायदा सबसे ज़्यादा होगा। हाँ ये तो सच है, मेरा फ़ायदा उसमें होगा, लेकिन तुम्हारा फ़ायदा उसमें कई गुना ज़्यादा छिपा है। जो अपने फ़ायदे के लिए सोचोगे तब सही छात्र हो। कौन अध्यापक फ्री में जॉब कर रहा है जो आपको कुछ नहीं पढ़ाते हैं सरकारी स्कूल में, वो भी अस्सी हज़ार लेते हैं। और उसमें से कुछ लोग पढ़ाते हैं और अच्छे हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो नहीं पढ़ाते हैं फिर भी अस्सी हज़ार लेते हैं। तो हम लोग अस्सी हज़ार नहीं चाहिए भैया, रहने खाने का, ये स्टूडियो का रेंट, बिजली खर्च, बस इतना आ जाए, ठीक है। चलिए अगला सवाल ठोकते हैं, काफ़ी मज़ेदार सवाल है। अगला सवाल, हाँ, ऐसा सवाल आ जाएगा तो कैसा होगा? ऐसा सवाल हो जाए आपके सामने तो आप क्या करोगे, कैसे करोगे? बताता हूँ कैसे करना है, ध्यान से देखना। वन ऊपर रहेगा, एक्स स्क्वायर को अकेला करने के लिए ए कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा बी बटा A plus x square d x. अब ये बटे का ये बाहर फेंक दीजिए ऐसे। अब बी बटा ए को आप ऐसे करिए, कड़ी में डाल दीजिए, होल स्क्वायर लगा दीजिए, प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब ये सूत्र पे आ गया, सूत्र पे आ गया तो सूत्र लगा दीजिए। जब ये सूत्र पर आ गया तो सूत्र लगा दीजिए, डरिए मत। क्या होगा, वन अपान ए, ए मतलब यही कड़ी में बी बटा ए, ठीक है, और टेन इनवर्स यक्स बटा ए, वही कड़ी में बी बटा ए प्लस सी। अब ये पलट के ऊपर जाएगा, बड़ा लफड़ेबाज सवाल है ये। वन अपान ए ऐसे रहेगा और नीचे वाला कड़ी में ऊपर चला जाएगा और नीचे कड़ी में भी बचा रहेगा। टेन इनवर्स यहाँ नीचे वाला कड़ी में यहाँ आ जाएगा ऊपर ऐसे, कड़ी में ए और एक्स बाहर बटे कड़ी में बी। अब यहाँ कमाल देखिए, कमाल ये है कि इस ए को, नीचे वाले ए को जिसको गोला में घेर दिया हूँ, इसको दो बार कड़ी में गुणे कड़ी में लिख सकते हैं, इंटू ऊपर कड़ी में बटे नीचे कड़ी में बी, टेन इनवर्स। अब क्या होगा देखिए गौर से, कड़ी में से कड़ी में कट जाएगा तो कड़ी में गुणे कड़ी में बी, तो ऊपर एक बचेगा और नीचे कड़ी में ए गुणे कड़ी में बी, कड़ी में ए भी हो जाएगा, ए और बी आपस में क्या हो जाएगा, सट जाएगा, ठीक है। और फिर आगे लिख देंगे टेन इनवर्स कड़ी में ए एक्स बटे कड़ी में बी प्लस सी, ये हुआ हमारा आंसर, ठीक है ना, ये हुआ हमारा आंसर। आया समझ में? अच्छा, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल।
अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल भी इसी टाइप का लेंगे, बट आपको समझाने के लिए हम पूरा कोशिश करेंगे। अब आप देखिए इतना बड़ा सवाल है ये, ठीक है, अपने आप में चार नंबर तीन नंबर लायक है, तो परीक्षा में जब भी आएगा आप ज़रूर करना, छोड़ना मत मेरे भाई, छोड़ना मत, ठीक है। <clears throat> छोड़िएगा नहीं, एकदम दबे लगे रहिएगा, डटे रहिएगा। आगे देखिए, देखिए ये देखिए, काफ़ी मज़ा है इसमें भी, देखते जाइएगा। क्या होगा, पहले क्यू कॉमन लेंगे, क्यू कॉमन लेंगे तो पी बटा क्यू प्लस एक्स स्क्वायर, एक बटा क्यू बाहर कर दो, और ये पी बटे क्यू का होल स्क्वायर और प्लस में एक्स स्क्वायर डी एक्स। अब एक बटे a square plus x square का सूत्र क्या होता है, one upon a tan inverse x by a. तो ये बाहर वाला जैसे है वैसे लिख दीजिए, और वन अपान ए, ए का मान क्या है, यही है पी बटा q tan inverse x by a, a का मान वही है पी बटा क्यू प्लस लास्ट में सी जोड़ देंगे, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्या होगा, बराबर एक बटे क्यू ऐसे रहने दीजिए, ये नीचे वाला क्यू पलट के ऊपर चला जाएगा, करड़ी के साथ में जाएगा, और पी जो है करड़ी में रह जाएगा ऐसे, टेन इनवर्स ये भी ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब इस क्यू को दो बार लिख सकते हैं, जैसे यहाँ देखिए ए को हमने दो बार करड़ी में लिखा, उसी तरह से क्यू को हम दो बार करड़ी में क्यू लिख सकते हैं, ऐसे इंटू करड़ी में क्यू बटा करड़ी में पी टेन इनवर्स करड़ी में क्यू एक्स बटे करड़ी में पी प्लस सी। अब करड़ी में क्यू से करड़ी में क्यू कट जाएगा, तो ये क्यू और पी का गुणा पी क्यू हो जाएगा, ठीक है।
क्या हो जाएगा, क्या आ जाएगा मेरे भाई, ऊपर एक और नीचे करड़ी में पी क्यू, टेन इनवर्स कड़ी में क्यू यक्स बटे कड़ी में पी प्लस सी, ये हुआ हमारा आंसर। तो कितने बच्चे मेरे बताए गए तरीके को अंदर मन में महसूस कर रहे हैं, कितने बच्चे ऐसे हैं जो मेरे बताए गए जो ऊपर नीचे तरीका बताया हूँ उस तरीके को अपने मस्तिष्क में एब्जॉर्ब कर रहे हैं, सोख रहे हैं, सोख रहे हैं। कौन कौन है यार, comment में लिख देते तुम, पढ़ लेता मैं, रिप्लाई दे देता। कल वाले वीडियो पर comment का रिप्लाई नहीं दिया हूँ क्योंकि कल रात में घर पे बर्थडे था बिटिया का और उसी के व्यवस्था में, उसी के सेलिब्रेशन में मैं बहुत व्यस्त था। रात को तीन बजे तक मैं व्यस्त था। उसके बाद comment पढ़ना मेरे लिए मुश्किल हो गया, नहीं तो मैं रिप्लाई दिया होता। आज की वीडियो का भी comment करूंगा और कल वाली का भी comment करूंगा। आज मैं फ्री हूं, आज आपके comment का रिप्लाई ज़रूर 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 मिलेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं बेटा अगले सवाल की तरफ, ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। बहुत मज़ेदार सवाल लेकर फिर से आ रहा हूँ, आप भागिएगा मत और शर्माइएगा मत, ठीक है। ये सवाल नंबर कितना था, ये ये सवाल नंबर सोलह था, नंबर डाल दूँ, ये सवाल नंबर था सोलह, नंबर पड़ गया। अब हम सत्रह नंबर सवाल लेते हैं। आज सवाल बड़ा बड़ा है ना, इसी नाते गड़बड़ा रहा ज़्यादा मैटर। देखिए ध्यान दीजिएगा, अरे भाई ध्यान दीजिएगा ना, A square plus B square X square D X. वाह, कैसा लगा सवाल देख के, कैसा लगा? लगा ना सवाल सवाल की तरह है। मैंने इस वीडियो की शुरुआत कहाँ से किया था? एक छोटे से सूत्र से, छोटे से सवाल से। शुरुआत में जो लोग देखे होंगे, छोड़ दिए होंगे वीडियो देखना, अब वो पछताएंगे। और जो मन बना के मेरे विश्वास करके रुका रहा, वो मजा ले रहा है, छेना काट रहा है, काटो। देखिए सबसे ऊपर वाला ए स्क्वायर हटा दो एकदम किनारे, यहाँ वन लिखो, बी स्क्वायर कॉमन लेंगे एक्स स्क्वायर को अकेला बनाने के लिए, तो क्या बचेगा, ए स्क्वायर बटे B square plus X square, ठीक है, डी एक्स। अब ये बाहर ए स्क्वायर रहने दीजिए, ठीक है, और ये बी स्क्वायर भी बाहर आ जाएगा ऐसे, है, ठीक है ना। फिर से कर लेते हैं, ए स्क्वायर बटा बी स्क्वायर, एक बटा ए स्क्वायर बी स्क्वायर को ऐसे लिख सकते हैं, ए बटे बी का होल स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर डी एक्स। अब ये सूत्र पे आ गए हमारे। अब तो बच्चों के मन में लड्डू फूट ही रहा होगा। और थंबनेल में मैंने लिख दिया था कि हर सवाल का उत्तर पाँच सेकंड में। तो अब कोई बच्चा जो शुरू से अब तक इस वीडियो को देख रहा है ना, वो कह दे कि सर जी पाँच सेकंड में नहीं आ रहा, वो तो कह देगा कि सर जी पाँच सेकंड से भी कम में आ रहा है। दो सेकंड तीन सेकंड बताओगे तुम, अगर मेरी वीडियो तुम शुरुआत से अब तक देख रहे हो, सच बता रहा हूँ। हाँ, तो अब आगे बढ़ते हैं बेटा, हम खुद फील कर रहे हैं आप लोगों की तरह। ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर, अब क्या होगा, वन अपान ए, ए का मान ए बटा बी है, tan inverse x by A, A मतलब ए बटे बी, ठीक है। अब क्या होगा, ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर जैसे है वैसे रहने का, और ये पलट जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो बी का वन में गुणा हो जाएगा, बी एकम बी बटा ए, टेन इनवर्स बी आएगा एक्स के पास, B x by A plus C, हो गया, हो गया ना। आइए देखिए, ए से आ हा हा हा, बी से आ हा हा हा, जब कटता है तो ऐसे ही मज़ा आता है कि वाह क्या बात है। ए से ए स्क्वायर कट गया तो ऊपर एगो ए बचेगा, बी भी कट गया, नीचे एगो बी बचेगा, टेन इनवर्स बी एक्स बटा ए प्लस सी, ये हुआ हमारा आंसर, ठीक है। तसल्ली आ गया और यहाँ पर आंसर भी आ गया, ठीक है। तो एकदम मज़ेदार सवाल देखिए, सत्रह नंबर सवाल कितना गजब है, गजब है ना। अठारह देखिए तब ये भी गजब होगा, पी स्क्वायर बटे <laughs> P square plus Q square x square d x, इसका कैसे समाकलन होगा, कैसे होगा भाई? सबसे ऊपर वाला एकदम खींचो शुरुआत में ऐसे, एक बटा यहाँ क्यू स्क्वायर कॉमन लेंगे, क्या करेंगे, पहले क्यू स्क्वायर कॉमन लेंगे तो बचेगा पी स्क्वायर बटे Q square plus x square, ऐसा। अब इस क्यू स्क्वायर को पी स्क्वायर के नीचे लिख दो, पी बटे क्यू करके होल स्क्वायर लगा दो, ऐसे देखते जाओ। अब तो अंतिम में हम अगर समझाएंगे भी नहीं, ऐसे लिखते जाएंगे तब भी आप समझ जाएंगे, क्योंकि अट्ठारह सवाल की ट्रेनिंग ले चुके हैं बेटा, एक दो को नहीं। अब अट्ठारह सवाल की ट्रेनिंग एक ही तरीके ले रहे हो तो क्यों नहीं आएगा, पूरा गारंटी आएगा। अब जो लड़का भगा भगा देखा होगा इससे वो चूतिया की तरह रह जाएगा जीवन भर। टेन इनवर्स सॉरी हाँ वन अपान ए ए मतलब पी बटा क्यू हुआ, tan inverse x by a, a मतलब पी बटा क्यू हुआ, ठीक है। अब क्या होगा, ये क्यू ऊपर जाएगा, क्यू एक कम क्यू, क्यू ऊपर गया, अब पी रह गया नीचे, यहाँ भी क्यू एक्स ऊपर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, क्यू क्यू कट गया, पी पी कट गया, एक बार क्यू और एक बार पी बचेगा, ऐसे। ले भाई ले, उत्तर ले लो। तो आपको अब मैं इससे भी ज़्यादा भयानक सवाल बताने के बारे में सोच लिया हूँ। अब आप क्या सोचते हैं, कौन बच्चा अभी तक मेरी वीडियो देख रहा है, comment में बता दो, प्लीज़ comment में बता दो कौन बच्चा अभी तक देख रहा है। मैं comment पढ़ने के लिए नज़दीक आया हूँ। अभी तक देख रहे हो, क्या बात है, मस्त है यार। जब आपका मन लगेगा ना तो आप खुद कहेंगे आ गुरुजी मज़ा आ गया। उन्नीस नंबर सवाल देखिए, ध्यान से देखिएगा। हे हे, क्या हाल है, बढ़िया है। देखिए हाल और बेहाल। ये सवाल आप करना चाहेंगे तो वीडियो रोक लीजिए पहले और अपने मन से पहले आप इसका ट्राई मारिए। जब अपने मन से ट्राई मारेंगे तो अपने आप का अंदाज़ा लग जाएगा कि हम किस लेवल की तैयारी कर चुके हैं, हमारी पढ़ाई का क्या अस्तित्व रहेगा, ये सब समझ पाएंगे। और अगर नहीं कर पाते हैं तो मैं करूँगा, बट उससे पहले एक बार आप वीडियो रोको, खुद पढ़ो, खुद करो। नहीं कर पाओगे तो मैं करूँगा। कोई भी बच्चा अगर शुरू से बिना वीडियो भगाए देखता है तो पूरी गारंटी बनती है कि वो समझेगा, उसको मैथ में एक उम्मीद जगेगी। चलिए हम ए बी को सबसे पहले कर देते हैं। अब इसमें m square n square common लेना, क्योंकि एक्स स्क्वायर को अकेले रखना है। चलिए हमने कॉमन ले लिया, तो क्या बचेगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर बटे एम स्क्वायर एन स्क्वायर। यहाँ से कॉमन हो गया तो एक्स स्क्वायर बचेगा और डी एक्स, और इस वन को बीचों बीच लिखिए ऐसे। अब एम स्क्वायर एन स्क्वायर इधर आ जाएगा, ए बी बटे एम, ए बी बटे एम एन ऐसे लिख के whole square plus x square d x, ठीक है। अब इतने का सूत्र तो मालूम है आपको, मालूम है ना, मालूम है ना उसका सूत्र। पहले इसको लिखिए, ए बी बटे m square n square into, अब वन अपान ए, ए मतलब यही चीज, ए बी बटे एम एन और टेन इनवर्स एक्स बटा ए बी बटे एम एन प्लस सी। अब ये पलट के ऊपर चला जाएगा एम एन, और ये जैसे लिखा ए बी बटे एम स्क्वायर एन स्क्वायर, तो एम एन ऊपर चला गया, नीचे क्या रह गया ए बी, और टेन इनवर्स यहाँ भी एम एन ऊपर आएगा तो एम एन एक्स बटे ए बी, ठीक है। अब देखिएगा ध्यान से, बड़ा मजा आने वाला है। ए बी ए बी तुरंत कट जाएगा। ए, समझ में आ रहा है बच्चों, बताना आप ही से पूछ रहा हूँ। ए बी ए बी क्या होगा, कट जाएगा, और एम से एम, एन से एन कटेगा, यहाँ पर एक बार एम एन बचेगा, नीचे में एक बार ऐसे एम एन बच गया, और ए बी ए बी खत्म है, एम एन एम एन खत्म है, सिर्फ एक बटे एम एन बचा और इधर का सब बचेगा, ठीक है। चलिए tan inverse M N x बटा ए बी प्लस सी जोड़ दो, ये हुआ तुम्हारा आंसर। इसको ब्रैकेट में बंद कर दीजिए तभी भी सही है, नहीं करेंगे तब भी सही है। तो शानदार सवाल ये था, मुझे लगता है अब तक का सबसे अच्छा, सबसे बढ़िया सवाल यही था, था ना? बोलिए मेरे भाई, था कि नहीं था? मस्त था। तो एक बार ये सेल्फी हो जाए मेरे मोबाइल नंबर के साथ, मेरा मोबाइल नंबर तो नीचे दिख ही रहा है। तो वीडियो कॉल पे पढ़ने का और ज़्यादा बेनिफिट है और ज़्यादा मज़ा है। देखो बुक की तैयारी करोगे तो एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाओगे। आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो चुकी है तो मत ज्वाइन करिए हमारा क्लास। आपकी तैयारी कुछ भी नहीं हो पाई है तो ज्वाइन करिए हमारा क्लास, ठीक है। चलिए तो एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए। Best of luck, thank you, bye bye.